दोस्तों, अगर मैं आपसे एक सवाल करूं कि मिडिल ईस्ट जो दुनिया की सबसे अनस्टेबल जगह है, जहां हर दिन कहीं ना कहीं एक छोटी या बड़ी कॉन्फ्लिक्ट होती रहती है, जहाँ के एक समय के बड़े शहर आज बंजर पड़े हुए हैं, तो इसके पीछे आखिर कारण क्या है? दोस्तों, आपका जवाब जो भी हो, मैं दावे के साथ एक चीज़ कह सकता हूँ कि उसका रिलेशन कहीं ना कहीं एक ऐसे युद्ध से जाकर मिलेगा जो आज मिडिल ईस्ट के अनस्टेबल होने की सबसे बड़ी वजह है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ gulf war की। वही gulf war जिसने अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज़ के मुंह से शराफत के नकाब उतार दिए थे। gulf war जिसने पूरी दुनिया को ये रियलाइज़ करा दिया था कि वो चाहे जितनी भी आगे बढ़ जाए, रहेगी मिडिल ईस्टर्न ऑयल की गुलाम ही। gulf war जिसने saddam hussein जैसे तानाशाह की कब्र खोद डाली, gulf war जिसने मॉडर्न डे जियोपॉलिटिक्स के पैमाने बदल दिए, और gulf war जिसने बता दिया कि दोस्ती और दुश्मनी कुछ भी परमानेंट नहीं होती है। और दोस्तों, अगर हम gulf war को नहीं समझ पाए तो ना तो हम present day Middle Eastern crisis को समझ पाएंगे, ना तो हम ये समझ पाएंगे कि इराक जो कभी इतना समृद्ध देश हुआ करता था वो कैसे आज आतंकवादी संगठनों का गढ़ बन गया है, कैसे ईरान जो एक आधुनिक विचारों वाला देश था वो आज कट्टरपंथ की तरफ चला गया है, कैसे अमेरिका और इराक जिनके बीच जय वीरू की दोस्ती थी वो आज एक दूसरे को देखना तक बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, और क्यों सऊदी अरेबिया एक मुस्लिम देश होने के बाद भी अमेरिका का दोस्त है। दोस्तों, इन सब प्रेजेंट जियोपॉलिटिकल सिचुएशन का राज कहीं ना कहीं उस gulf war की हिस्ट्री में दफन है, जिसे हम इस सीरीज़ के माध्यम से समझेंगे। हम उन मेजर कंट्रीज़ की हिस्ट्री, कॉन्फ्लिक्ट्स और इवेंट्स को समझेंगे जिन्होंने मिलकर ट्वेंटियथ सेंचुरी की सबसे बड़ी मिडिल ईस्टर्न वॉर यानी gulf war को अंजाम दिया। दोस्तों, मैं जानता हूं कि मिडिल ईस्ट के नाम पर ज़्यादातर लोग सिर्फ इसराइल पैलेस्टाइन वॉर को ही जानते हैं, बट बिलीव मी, वो पूरी हिस्ट्री का ट्वेंटी परसेंट भी नहीं है। लेकिन दोस्तों, मैं एक चीज़ दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आप इस सीरीज़ के अंत तक बने रहे तो ये सीरीज़ आपको मिडिल ईस्ट और यहाँ से जुड़ी जियोपॉलिटिक्स का मास्टर बना देगी। तो इस सीरीज़ को एंड तक ज़रूर देखिए और चलिए अब आगे बढ़ते हैं इराक के साथ। दोस्तों, gulf war के मेजर प्लेयर्स की बात करें तो इसमें Iraq, Iran, Kuwait, Saudi Arabia, America और इसके अलावा पैंतीस और कंट्रीज इन्वॉल्व थी। इराक और ईरान इस पूरे युद्ध के सेंटर पॉइंट्स थे और इन दोनों देशों की आपसी टसल ने ही कहीं ना कहीं gulf war की नींव रखी थी। इसीलिए अगर gulf war को समझना है तो सबसे पहले इन दोनों देशों की ट्वेंटियथ सेंचुरी की हिस्ट्री और जियोपॉलिटिक्स को समझना होगा। ये समझना होगा कि कैसे वेस्टर्न ताकतों ने तेल के लालच में इन दोनों देशों में ऐसे पॉलिटिकल षड्यंत्रों को फंड किया जो आगे जाकर gulf war की फाउंडेशन बनी। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं इराक की बेसिक हिस्ट्री और उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन से। दोस्तों, इराक के नॉर्थ में टर्की, ईस्ट में ईरान, साउथ ईस्ट में कुवैत, साउथ में सऊदी अरेबिया, साउथ वेस्ट में जॉर्डन और वेस्ट में सीरिया आता है। इराक की ज्योग्राफी इसे पर्शियन गल्फ में इजी एक्सेस देती है, जिसकी वजह से ये देश जियोपॉलिटिकली।
काफ़ी सिग्निफिकेंट हो जाता है। और इराक जो जोग्राफिकली काफ़ी रिच है, उसकी हिस्ट्री भी कहीं ना कहीं उतनी ही रिच है। इराक न केवल इनिशियल सिविलाइजेशंस जैसे अकेडियंस, बेबीलोनियंस और एसिरियन सिविलाइजेशंस का बर्थ प्लेस है, बल्कि यहीं पर राइटिंग, लॉ, मैथमेटिक्स और गवर्नेंस जैसी फील्ड्स की फाउंडेशन रखी गई थी। अब चाहे वो सिकंदर का आक्रमण हो या फिर इस्लामिक खलीफा और ऑटोमन एम्पायर का शासन, इराक ने हमेशा से ही कभी राइज तो कभी फॉल देखा है। अपने इस्लामिक गोल्डन एरा के समय इराक ने ऐसे कई स्कॉलर्स, फिलोसोफर्स और साइंटिस्ट को नर्चर किया था जिन्होंने आगे चलकर मेडिसिन, एस्ट्रोनॉमी और लिटरेचर में दुनिया को एक नई दिशा दी। कुल मिलाकर इराक को अपने पूर्वजों द्वारा एक गर्व कराने लायक इतिहास मिला, लेकिन ट्वेंटियथ सेंचुरी की शुरुआत में कुछ ऐसा हुआ जिसने इराक की तकदीर को पलट कर रख दिया। अब ट्वेंटियथ सेंचुरी में किसी भी देश में टर्बुलेंस आए और इन टर्बुलेंसेस को लाने में ब्रिटिशर्स की भूमिका ना हो, ऐसा भला कैसे हो सकता है। और इराक में भी ऐसा ही कुछ हुआ। और वर्ल्ड वॉर वन खत्म होने के बाद जब ऑटोमन एम्पायर ताश के पत्तों की तरह बिखर गया, तो इसके बाद इराक 1921 में ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में आ गया। उन्होंने अपने कठपुतली राजा किंग फैजल वन को गद्दी पर बैठाया और इराक में हैशमाइट मोनार्की को एस्टैब्लिश कर दिया। इराक को अपने कंट्रोल में लेने के बाद ब्रिटिशर्स ने यहाँ भी वही किया जो उन्होंने इंडिया और अपनी बाकी कॉलोनीज में किया था, एक्सप्लॉइटेशन यानी कॉलोनीज के संसाधनों का दोहन। और दोस्तों, ये वही समय था जब दुनिया भर में पेट्रोलियम के भंडार खोजे जा रहे थे और जर्मनी, ब्रिटेन, रूस और अमेरिका जैसी महाशक्तियों को मालूम था कि अगर उन्हें दुनिया में अपनी बादशाहत कायम रखनी है तो उन्हें पेट्रोलियम पर अपना कंट्रोल एस्टैब्लिश करना होगा। और यहीं पर ब्रिटिशर्स के लिए एक सोने पर सुहागा की बात यह रही कि 1927 में उनकी कॉलोनी इराक के शहर किरकुक में पेट्रोलियम के भंडार खोज लिए गए, क्योंकि ब्रिटिशर्स की नज़र हमेशा से ही एक पैरासाइट की तरह कॉलोनीज के संसाधनों और पैसों पर ही रही, तो ब्रिटिशर्स की उन देशों में गवर्नेंस चलाने में बिल्कुल रुचि नहीं थी। इसीलिए उन्होंने 1932 में इराकी पेट्रोलियम के एक्सप्लोरेशन राइट्स और दर्जन भर इकोनॉमिक ट्रीटीज़ जो ब्रिटिशर्स के पक्ष में थी उस पर किंग फैजल द फर्स्ट के साइन कराकर इराक को इंडिपेंडेंस दे दी। इराक को इंडिपेंडेंस दिलाकर फैजल द फर्स्ट को ये लगा कि उन्होंने वीरता के झंडे गाड़ दिए हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम था कि उनका ये फैसला आगे आने वाले समय में मोनार्की के लिए काल बनकर आने वाला था। ब्रिटिशर्स इराकी पेट्रोलियम और संसाधनों पर गिद्ध की तरह टूट पड़े और इराकी इंडिपेंडेंस 1932 से लेकर 1958 तक हैशमाइट मोनार्की के तीन शासक किंग फैजल द फर्स्ट, गाजी और किंग फैजल द सेकेंड आए, जिनके काल में अंग्रेज़ों ने इराक को खूब लूटा और यहाँ के अमीरों और गरीबों के बीच का फासला बढ़ने लगा। देश में पेट्रोलियम से पैसा आ रहा था बट वो नीचे तक अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पा रहा था और लोग ब्रिटिश कंट्रोल मोनार्की से बिल्कुल खुश नहीं थे।
इराक की फॉरेन पॉलिसी हो या इकोनॉमिक पॉलिसी, इनमें ब्रिटिश इन्फ्लुएंस लोकल लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं था और धीरे धीरे हैशमाइट मोनार्की के खिलाफ इराक में विद्रोह के स्वर तेज हो गए और आए दिन रैलीज और प्रोटेस्ट होने लगे और धीरे धीरे लोगों में आक्रोश बढ़ने लगा। और इन दी एंड इस आक्रोश का फ़ायदा 14 जुलाई 1958 को इराक के मिलिट्री ऑफिसर अब्दुल करीम कासिम ने उठाया, जब उन्होंने किंग फैजल द सेकेंड का तख्ता पलटकर इराक को एक मोनार्की से रिपब्लिक कंट्री बना दिया और इसी दिन को फोर्टीन्थ रेवोल्यूशन का नाम दिया गया। अब्दुल करीम कासिम इराक के पहले प्रधानमंत्री बने, लेकिन हर देश हमारे देश भारत जैसा नहीं होता। गणतंत्र को लाने और गणतंत्र को बनाए रखने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है और मैं ये बात इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि कासिम के प्रधानमंत्री बनते ही उसके खिलाफ षड्यंत्र रचने और उसके अपने ही गुट में बगावत के स्वर गूंजने लगे। दरअसल मोनार्की को पसंद ना करने वाला इराक में इकलौता कासिम ही नहीं था, इसके अलावा भी ऐसे कई रीजनल प्लेयर्स और पार्टीज थी जो मोनार्की को हटाकर खुद सत्ता का स्वाद चखना चाहती थी। इसीलिए जब कासिम सत्ता में आए तो उनसे एक 22 साल का लड़का जल बुन बैठा और वो पावर हासिल करने के लिए किसी हद तक भी जाने को रेडी हो गया। उसने कासिम को असैसिनेट करने की कोशिश की, इससे पहले वो इस काम को अंजाम दे पाता, ये खबर कासिम को पता लग गई, जिसकी वजह से उस लड़के को इराक छोड़कर चार सालों के लिए इजिप्ट भागना पड़ा। और दोस्तों, मैं यहाँ किसी और की नहीं बल्कि ट्वेंटी सेंचुरी के सबसे पावरफुल तानाशाहों में से एक डिक्टेटर सद्दाम हुसैन की बात कर रहा हूँ। वो सद्दाम हुसैन जो आने वाले समय में इराक की किस्मत को 360 डिग्री पलटने वाला था, वही सद्दाम हुसैन जिसने इराक को एक ऐसे वॉर में ढकेल दिया जिसकी लपटें आज भी इराक में उठती दिखती हैं। Rise of Saddam Hussein. दोस्तों, सद्दाम हुसैन जिसका जन्म 28 अप्रैल 1937 को बगदाद में हुआ, वो बचपन से ही काफ़ी ज़्यादा रिबल किस्म का इंसान था। सद्दाम इराक की उस राजनीतिक उठापटक के बीच पैदा हुआ जहां पर उसने ब्रिटिश एम्पायर और मोनार्की के अत्याचारों को खूब देखा। इसीलिए बचपन से ही वो विद्रोही स्वभाव का हो गया और ब्रिटिशर्स के खिलाफ हो या मोनार्की के खिलाफ उसे छोटी छोटी बातों पर विद्रोह करना अच्छा लगता था। आने वाले समय में वो कितना क्रूर होगा इसका अंदेशा लोगों को सद्दाम के बचपन में ही लग गया था, जब उसने छोटी सी उम्र में बाथ पार्टी को ज्वाइन कर लिया था। 1950s के दशक में जब मोनार्की के खिलाफ विद्रोह हो रहे थे, उन सारे विद्रोह में सद्दाम सबसे आगे था। वो एक ऐसे इराक का सपना देखता था जो ज़्यादा संगठित और पावरफुल हो, जो बाकी अरब देशों को एकजुट रखने का दम रख सके और जिस पर किसी का कंट्रोल ना हो। इसीलिए जब कासिम सत्ता में आया, जो पॉलिसीज वाइज काफ़ी लिबरल और सॉफ्ट था, वो सद्दाम जितना रेडिकल विचारों वाला नहीं था। ये बात सद्दाम को पसंद नहीं आई। वो कासिम को रियल रूलर मानता नहीं था और इसी वजह से उसने कासिम को मारने की कोशिश की। हालांकि वो नाकामयाब रहा, लेकिन 22 साल के इस लड़के की हिम्मत को देख उसका नाम बाथ पार्टी और पूरे इराक में फेमस हो गया। कासिम के सत्ता में आने के बाद इराक में षड्यंत्रों और तख्ता पलट का एक ऐसा दौर चला जो सद्दाम के पावर में आने के बाद ही बंद हुआ। 1963 में बाथ पार्टी और मिलिट्री ने कासिम का तख्ता पलट कर अब्दुल सलाम आरिफ को इराक का कर्ता धर्ता नियुक्त कर दिया, जो सद्दाम का काफ़ी करीबी था। आरिफ के सत्ता में आने के बाद सद्दाम को चार साल बाद अपने देश इराक लौटने का मौका मिला, लेकिन एक बार फिर वक्त बदलते देर नहीं लगी और बाथ पार्टी के अंदर ही बगावत शुरू हो गई। कोइंसिडेंटली 13 अप्रैल 1966 को आरिफ की एक प्लेन क्रैश में मौत हो गई, जिसके बाद सलाम आरिफ का छोटा भाई अब्दुल रहमान आरिफ सत्ता में आता है। रहमान की सद्दाम से बिल्कुल नहीं बनती थी, जिसकी वजह से इसके सत्ता में आने के बाद सद्दाम को जेल में रहना पड़ा। लेकिन ये ज़्यादा समय तक नहीं था, क्योंकि 17 जुलाई 1968 को फिर से बाथ पार्टी के सपोर्ट और मिलिट्री इंटरवेंशन के बाद रहमान को सत्ता से उखाड़ फेंक दिया गया और बाथ पार्टी के लीडर अहमद हसन अल बकर को इराक का नया लीडर डिक्लेयर किया गया। और अल बकर के सत्ता में आने के बाद सद्दाम की किस्मत चौंक उठी, क्योंकि अहमद उसका चचेरा भाई था। भाई के सत्ता में आने के बाद सद्दाम हुसैन न केवल जेल से छूटा, बल्कि उसी पार्टी में रेवोल्यूशनरी कमांड काउंसिल का एक इंपॉर्टेंट मेंबर भी बन गया। अब भले ही रेवोल्यूशनरी कमांड काउंसिल का पद एक छोटा पद था, लेकिन सद्दाम की भूमिका पार्टी में इससे काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी। उसका रुतबा और पावर इससे काफ़ी ज़्यादा बड़े थे। सद्दाम भले ही अहमद का चचेरा भाई था, लेकिन वही पार्टी का असली करता धरता था। लोगों का कहना था कि जितने भी इंपॉर्टेंट पार्टी के डिसीजन लेने होते थे वे सद्दाम ही लिया करता था और पार्टी के हर डिसीजन में कहीं ना कहीं सद्दाम की भागीदारी ज़रूर होती थी। और जैसे जैसे सद्दाम का इन्फ्लुएंस पार्टी में बढ़ता गया, वैसे वैसे उसने अपना एक अलग गुट बनाना शुरू कर दिया। दोस्तों, आपको मालूम ही होगा कि इराक एक शिया मुस्लिम बहुल देश है और सद्दाम हुसैन एक सुन्नी मुस्लिम था। इसीलिए उसने सुन्नी मुस्लिम्स को खुश करने के लिए और उनका समर्थन हासिल करने के लिए शिया मुस्लिमों को मरवाना और उनके खिलाफ भाषण देना शुरू कर दिया। उसे जैसे जैसे पावर मिलती गई, वैसे वैसे वो और क्रूर होता गया और उसने गुपचुप तरीके से अपने गुट को ज़्यादा मजबूत करना शुरू कर दिया। सद्दाम हुसैन धीरे धीरे दीमक की तरह पार्टी को अंदर से ही खा रहा था और अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था। और फिर 1979 में वो समय आ ही गया जिसका इंतज़ार सद्दाम को बहुत सालों से था। उसका चचेरा भाई अहमद हसन अल बकर थोड़ा बीमार रहने लगा। वो अब ऐसी कंडीशन में नहीं था कि एक्टिव पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो सके और यहाँ सद्दाम हुसैन ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए पार्टी में अपना नाम आगे करना शुरू कर दिया और इन दी एंड अहमद को सत्ता से हटाकर खुद इराक का असली शासक बन बैठा। सत्ता में आने के बाद दुनिया को सद्दाम का वो रूप देखने को मिला जिसके लिए वो आज तक मरने के बाद भी जाना जाता है। आफ्टर बीइंग इन पावर 1979 में सत्ता में आते ही सद्दाम ने अपना असली रूप दिखाना शुरू कर दिया। उसके खिलाफ कोई तख्ता पलट ना हो सके और उसका खौफ लोगों में बना रहे, इसीलिए उसने एक साथ अपने छियासठ विद्रोहियों को मौत के घाट उतार दिया।
उसने अब खुलकर इराक में रहने वाले शियाओं और कुर्द्स के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और वो शियाओं से कितनी नफरत करता है इसका पता 1982 में तब चला जब अपने ऊपर हुए एक जानलेवा हमले के इल्ज़ाम में उसने 148 शियाओं को फांसी के फंदे पर लटका दिया। लेकिन शायद उसे ये मालूम नहीं था कि आगे चलकर उसकी फांसी का कारण भी यही फांसियां होने वाली थी। पर 1979 में ही जब वो खुद सत्ता में आया, उसके बाद इसी साल इराक के पड़ोसी देश ईरान में भी एक ऐसा ही बंदा सत्ता में आया जिसने सद्दाम हुसैन की नींद उड़ा के रख दी। मैं बात कर रहा हूँ रूहोल्ला khomeini की, जिसने 1979 में इस्लामिक रेवोल्यूशन को जन्म दिया था और इसी रेवोल्यूशन ने ईरान के समाज के साथ पूरी पॉलिटिकल व्यवस्था को बदल कर रख दिया। दोस्तों, क्योंकि ईरान भी एक शिया बहुल देश है, इसीलिए रूहोल्ला khomeini के सत्ता में आने की वजह से सद्दाम हुसैन को यह डर सताने लगा कि जिस तरीके से शिया मूवमेंट ईरान में हुआ है, वही मूवमेंट अगर कहीं शिया बहुल इराक में हो गया तो उसकी सत्ता भी उसके हाथ से जा सकती है। इसी डर से 1980 में सद्दाम ने ईरान के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और आठ साल तक एक ऐसे युद्ध में शामिल रहा जिसने इराक को न केवल दिवालिया कर दिया बल्कि gulf war के लिए नींव भी तैयार कर दी। दोस्तों, अब वीडियो के सेकेंड पार्ट में हम ईरान की 1979 तक की हिस्ट्री और वर्ल्ड के सबसे radical Islamist leader Ruhollah Khomeini की उदय की बात करेंगे। हम बात करेंगे कि कैसे khomeini Saddam Hussein के लिए नाइटमेयर बन के सामने आए और बात करेंगे कि कैसे ईरान वेस्टर्न लिबरल आइडियोलॉजी वाले देश से कैसे रेडिकल इस्लामिस्ट देश बन गया और किन कारणों की वजह से 1980s में ईरान इराक के साथ युद्ध में शामिल होकर gulf war की परिणति तक पहुंचा। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आप इस सीरीज़ में ज़रूर बने रहिए। और ये था एंड इस वीडियो का। दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।